यो तो बॉलिवुट की ऐसी कई सारी एक्ट्रोसिस हैं जो अपने टालेंट के दम पर फिल्मों से माला माल हुए हैं जिन्होंने अपने मूँ मागी रखम अदा कर खुद का नाम डिच वोमेन की लिस्ट में देश किया हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि वहीं टॉप के सारे बाल जड़ गए थे लेकिन इसी पीच इन्होंने कई सारी फिल्मों के ओफर भी मिले थे पर यह कुछ खास दिखाई नहीं देती थी इसलिए इन्होंने नखली विग की हैल्प से और मेकप की कमाल से खुद को पैसे वाली बना दिया था मालकी पहले के मुकाबले अक्ट्रस उमिला माटे उनकर आज 48 साल के उमर में कुछ खास नजर नहीं आती इसलिए इन्होंने अपनी लास्ट मुवे ब्लैक मेल से मेकप का सहारा लेकर खुद को फिल्मी दुनिया में उतारा और लागों पैसे भी कमाई थे कुछ वक्त पहला ही परदेश फेम आक्ट्रस महिमा चौद्री को प्रेस्ट कैंसर हुआ था ऐसे में इनके सारे बाल जड़ गए हैं पर अभी ने एक नई फिल्म में लेने के लिए मेकप और विक का सहारा लिया जा रहा है महिमा चौद्री की तरह ही कैंसर से जुझने के बाद आक्ट्रस सोनाली बेंद्रे ने अपनी खूबसूरती को खो दिया था लेकिन इने भी माल-माल किया इनके आर्टिफिचिल चीजों ने और मेकप निक के कमाल ने पर इने माल-माल तो फिल्मों में इनके किये गए मेकप के कमाल नहीं किया है बॉलिवड की मस्ट मस्ट आक्ट्रस रवीना टंडन की डिमांड फिल्म में इतनी जादा थी कि अच्छी ना दिखने के बावजूद भी इने फिल्मों में लेने की मांग होती थी इसलिए इने भरपूर मेकप कर फिल्मों में उतारा गया था जिससे ये काफी माल-माल हो गई थी धड़कन फिल्म की हिरोईन शिल्पा शेटी जो फिटनिस की मामले में बिल्कुल परफेक्ट है वो भी मेकप की हैल्प से माल-माल हुई है क्योंकि आपको पता है कि ये जब भी फिल्मी दुनिया में आई थी तो बहुत साबली नज़र आती थी लेकिन फेशिल का सारे लेकर इने खुबसूरत बनाया गया था यो तो बॉलिवूट की देशी गर्ल प्रियंका चुबडा पहले ही काफी खुबसूरत है लेकिन इने मालमाल करने में तो इनकी लिप्स फ्लास्टिक सरजरी ने और भी ज़्यादा अच्छा योगदान दिया है शुरुवाती करियर में काफी सामली दिखने वाली आक्टरस करीना कपूर जो आज एतनी ग्लोग करती है वो भी मेकप के कमाल से लाकों पैसे कमा अगर पैसो से खेल रही है अपने खुशनमा अंदाज से मशूर आक्टरस काजोर पहले कुछ खास नज़र नहीं आती थी ये तो आपने इनकी शुरुआदी फिल्मों में देखा ही होगा पर आज मेकप के कमाल से इनों ने जिस सपलता को चुआ है उसे देखते हैं वे इनकी पास आज किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है तो दोस्तों क्या वाकई इन आक्टरस को इनके मेकप ने मालमाल किया है कमेंट करके जुरूर बताएं साथ इसी तमाम कमले जानने के लिए चानल को सब्सक्राइक बना ना भोले